हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का study five point six में। आज हम आप सभी लोगों को गुणनफल ज्ञात करना सिखाएंगे। तो देखिए, पहला सवाल है x plus two एक ब्रैकेट में है, दूसरे ब्रैकेट में x plus five लिखा हुआ है। इसको आपको कैसे सॉल्व करना है? तो देखिए, पहले आपको जो है x का गुणा x plus five में करना है, इसके बाद दो का गुणा आपको x plus five में करना है। कैसे करना है वो आप लोग ध्यान से देखिए। x का गुणा करना है तो x लिख दीजिए, किस में करना है, x plus five में करना है, तो ब्रैकेट लगाकर क्या x plus five लिख देंगे। इतनी बात आपको समझ में आई। इसके बाद ब्रैकेट बंद कर दीजिएगा। इसके बाद प्लस टू का गुणा x plus five में करना था, तो यहाँ पर क्या प्लस टू लिख लेंगे। कितना, प्लस टू लिख लेंगे। इसके बाद किस में करना है, x plus five में करना है, तो ब्रैकेट के अंदर x plus five है तो आप x plus five लिख लेंगे। आशा करता हूँ यहाँ तक सभी को समझ में आ गया होगा। अब आप हल कर लेंगे। यक्स का यक्स का गुणा यक्स में करेंगे कितना हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसके बाद यक्स का गुणा प्लस फाइव में करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव यक्स हो जाएगा। आशा करता हूँ यहाँ तक सभी को समझ में आया होगा। अब देखिए, प्लस टू का गुणा आपको यक्स में करना है, तो जब दो का गुणा यक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस टू यक्स हो जाएगा। कितना, प्लस टू यक्स। इसके बाद दो का गुणा जब आप पाँच में करेंगे कितना हो जाएगा, दो पंचे कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। यहाँ तक सभी को समझ में आया। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर यक्स स्क्वायर लिखा हुआ है तो इसको इसी तरह लिख लें, यक्स स्क्वायर। अब देखिए पाँच यक्स धन दो यक्स लिखा हुआ है, तो पाँच यक्स धन दो यक्स जब आप जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच दो सात यक्स। तो यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, प्लस सेवन यक्स। आगे प्लस टेन लिखा हुआ है तो प्लस टेन लिख दीजिए। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। प्रश्न दूसरा है, देखिए हर प्रश्न आपके अलग अलग टाइप के हैं तो आप लोग ध्यान से समझिएगा। दूसरा प्रश्न है x minus four एक ब्रैकेट में है, इसके बाद x plus seven है, यानी x का गुणा आपको पहले x plus seven में करना है, इसके बाद माइनस फोर का गुणा आपको x plus seven में करना है। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। अब देखिए आपको x का गुणा करना है तो x लिख लीजिएगा, किस में करना है, x plus seven में करना है, तो यहाँ पर क्या ब्रैकेट में x plus seven लिख लीजिएगा। अब देखिए माइनस फोर का गुणा किस में, x plus seven में करना है, तो किसका गुणा करना है, माइनस फोर, तो यहाँ पर माइनस फोर लिख लेंगे। किस में करना है, x plus seven में करना है, तो यहाँ पर क्या x plus seven लिख लेंगे। अब आप गुणा कर लेंगे, x का गुणा x में करेंगे कितना हो जाएगा, x square हो जाएगा। x का गुणा फिर सेवन में करेंगे कितना हो जाएगा, सेवन एक्स हो जाएगा। अब आपका माइनस फोर से गुणा करना है तो माइनस यहाँ पर लगा हुआ है, यहाँ पर क्या प्लस एक्स लिखा हुआ है, तो प्लस लिखिए या ना लिखिए वो माना जाता है। तो माइनस फोर का गुणा जब आप एक्स में करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस फोर एक्स। अब आप माइनस का गुणा आप प्लस में करेंगे तो अगर यहाँ पर माइनस है यहाँ पर प्लस है तो चिन्ह क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। तो माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस होता है, तो यहाँ पर आप माइनस लिख लेंगे। अब चार का गुणा आप सात में करेंगे कितना हो जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस होता है, ट्वेंटी एट। आशा करता हूँ आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। फिर आप देखिए यक्स स्क्वायर लिखा हुआ है तो यक्स स्क्वायर लिख देंगे।
Plus seven x minus four x लिखा हुआ है, तो चार सात एक्स में से चार एक्स आपको घटाना है तो कितना आ जाएगा आपका, प्लस थ्री एक्स हो जाएगा। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, जब आप प्लस और माइनस करेंगे तो माइनस होता है, लेकिन यहाँ पर चिन्ह उसी का लगता है जिस चिन्ह के सामने वाली संख्या क्या होती है, बड़ी होती है। तो इसके सामने क्या प्लस लगा हुआ है तो यहाँ पर प्लस लगेगा। इसके बाद आपका यहाँ तक थ्री एक्स हो गया। इसके बाद यहाँ पर माइनस अट्ठाईस लिखा हुआ है तो माइनस अट्ठाईस लिख लीजिएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में आया होगा। प्रश्न तीसरा है, देखिए लास्ट प्रश्न है, ध्यान से आप लोग समझिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर माइनस सेवन लिखा हुआ है। यानी एक्स स्क्वायर का गुणा पहले आप एक्स स्क्वायर माइनस सेवन में करेंगे, इसके बाद प्लस फाइव का गुणा आप एक्स स्क्वायर माइनस सेवन में करेंगे। तो कैसे करेंगे, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणा करना है तो एक्स स्क्वायर लिख लीजिएगा, ब्रैकेट में किस में करना है, एक्स स्क्वायर माइनस सेवन में करना है, तो यहाँ पर क्या एक्स स्क्वायर माइनस सेवन लिख लेंगे। इसके बाद अब देखिए प्लस फाइव का गुणा करना है तो यहाँ पर प्लस फाइव कर दीजिएगा। किसमें करना है, एक्स स्क्वायर माइनस सेवन में करना है तो एक्स स्क्वायर माइनस सेवन यहाँ पर कर देंगे। अब आप गुणा कर लीजिए, एक्स स्क्वायर का गुणा एक्स स्क्वायर में करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स का पावर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। देखिए जब यहाँ पर घातें दो है, इसका भी घात दो है, तो गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो एक्स पावर कितना हो गया, फोर हो गया। अब एक्स स्क्वायर का गुणा माइनस सेवन में करेंगे तो माइनस का चिन्ह लगेगा। एक्स स्क्वायर का गुणा माइनस सेवन में करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये भी आपको समझ में आया होगा। अब प्लस फाइव का गुणा एक्स स्क्वायर में करना है तो यहाँ पर प्लस पाँच एक के पाँच यानी फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए पाँच का गुणा माइनस सेवन में करना है, यहाँ पर प्लस है यहाँ पर माइनस है, तो प्लस और माइनस क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। पाँच सत्य कितना होता है आपका, पैंतीस होता है, तो यहाँ पर आप क्या लिख लेंगे, पैंतीस लिख लेंगे। यहाँ तक सभी को समझ में आया होगा। अब यहाँ पर देखिए एक्स पावर फोर है तो इसको उसी तरह लिख लें, x power four, minus seven x square है प्लस फाइव एक्स स्क्वायर है, तो माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस होता है। तो सात एक्स स्क्वायर में से पाँच एक्स स्क्वायर घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, दो एक्स स्क्वायर, कितना, टू एक्स स्क्वायर। यहाँ पर किसका चिन्ह लगेगा, माइनस और प्लस है तो क्या होगा, माइनस होता है। अब देखिए चिन्ह किसका लगेगा, जिस चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होगी उसी का चिन्ह लग जाएगा। तो यहाँ पर सेवन है, इसके सामने माइनस लगा है तो यहाँ पर माइनस लगेगा। अब यहाँ पर देखिए इसका काम हो गया, आगे माइनस पैंतीस लिखा हुआ है, फिर आप माइनस पैंतीस लिख लेंगे। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ मेरे द्वारा बताया जा रहा हुआ तरीका आप सभी लोगों को समझ में जरूर आ रहा होगा। तो इसी प्रकार के मददफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।